Hello everyone, welcome to my YouTube channel. My channel's name is Govind Sir English Classes. Please guys मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करिए, लाइक करिए। आज हम पढ़ने वाले हैं वोकेबलरी, जो एसएससी एग्ज़ाम्स में, बैंकिंग एग्ज़ाम्स में, डिफेंस एग्ज़ाम्स में जितने भी हैं हमारे एनडीए, सीडीएस है, एयरफोर्स है, ठीक है जी, नेवी है, जितने भी हमारे टीचिंग्स वाले एग्ज़ाम्स होते हैं, चाहे वो सी टेट हो, चाहे वो यूपी टेट हो, चाहे एस टेट हो, एग्ज़ाम हर एग्ज़ाम्स में वोकेबलरी आती है। तो आपको पता होना चाहिए, आपको कुछ बारीकियाँ पता होना चाहिए वोकेबलरी के बारे में। तो आज हम बात करेंगे हँसी वाले दस ऐसे शब्द जिन पे हम चर्चा करेंगे डिफरेंट डिफरेंट हँसी के ऊपर। अब देखिए, पहला जो शब्द है वो है cackle, C A C K L E. Cackle का मतलब होता है खिल खिल कर हंसना। कैकल एक ऐसी हँसी होती है जिसमें खिल खिल कर हंसना होता है। इसकी English मैंने लिखी है to laugh in a loud and unpleasant, pleasant नहीं unpleasant way, specially in a high voice. इस तरीके से हंसना, ज़ोर ज़ोर से हंसना, अनप्लेजेंट तरीके से हंसना समझ लीजिए। तो खिल खिल कर हँसते हैं लोग तो हमें का क्या लगता है, बड़ा अच्छा नहीं लगता है, बड़ा बुरा लगता है। तो ये कैकल आपको ध्यान रखना है, कैकल एक हँसी होती है, ध्यान रखना। कोई आपको खिलखिल करके सामने हंसे तो देख लीजिए वो कैकल हँसी है, ठीक है। अब दूसरी है हमारी chuckle, C H U C K L E. Chuckle का मतलब होता है to laugh quietly because you are thinking. आप कुछ सोच रहे हैं और हँसते जा रहे हैं। आपने कभी अनुभव किया होगा, आप मन ही मन में हँसते जा रहे होते हैं, वो चकल होता है, मुँह दबाकर हंसना, ठीक है। चकल का मतलब मुँह दबाकर हंसना। तीसरा वर्ड है हमारा giggle, G I double G L E. Giggle का मतलब होता है to laugh in a silly way. जब आप मूर्खतापूर्ण ढंग से हँसते हैं, नर्वस हो जाते हैं, एम्ब्रेस्ड हो जाते हैं, अम्यूज्ड होते हैं, तो कैसे हँसते हैं, ही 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 करना, है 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 करना, गिगल होता है। जैसे जैसे कभी कभी आपने अक्षय कुमार की मूवी में देखा होगा, अक्षय कुमार जब नर्वस होता है तो किस तरीके से होता है, गिगल होता है वो। एक हँसी होती है guffaw, G U double F A W. Guffaw का मतलब होता है टू लाफ नॉइजली, जोर से हंसना, विशेषकर किसी मामूली बात पर ठहाका लगा के हंसना, भैया कोई बात नहीं है वैसी हंसी जा रहे हैं, गफो होती है। एक होती है roar, R O A R, रो रोर होता है टू लाफ वेरी लाउड, जैसे रावण जैसी हँसी, हा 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 हा, जोर जोर से हंसना, उसे बोलते हैं रोर। एक होती है स्निगर, स्निगर का मतलब होता है to laugh in a quiet and unpleasant way, something rude, किसी की खिल्ली उड़ाते हुए मुंह दबाकर चुपके से हंसना, स्निगर। और स्निकर और स्निगर दोनों का मतलब एक ही होता है।
एक होती है titter, T I double T R. Titter का मतलब होता है टू लाफ क्वाइटली, दबे हुए हंसना, विशेषतर खिसियाते या घबराते हुए। जब आप खिसियाते हैं, घबराते हो, तब आप हंसते हैं तो उसे बोलते हैं टिटर। और लाफ का मतलब तो आपको बताना है, पता ही है, जो नेचुरल होती है, हंसना होता है। और स्माइल, मुस्कुराना होता है। तो ये दस तरह की हमारी हंसी होती है, तो ध्यान रखिए कौन किस तरीके से हंस रहा है, तो आप पहचान लीजिए, उसके लिए वही शब्द यूज़ करिए। सो प्लीज़ गाइज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करिए, लाइक करिए। Thank you very much. I need your support. So wish you all the best. Thank you.